Hello students, welcome to gseasytech.com digital classroom. मैं हूं आपका ट्यूटर गोपाल शर्मा और आप देख रहे हो YouTube channel GS EasyTech Prime. इस वीडियो क्लास में हम बात करने वाले हैं कि Tally Prime में बैंक का लेजर कैसे बनाया जाता है। अब बैंक के दो तरह के लेजर हो सकते हैं, एक हो सकता है सेविंग और दूसरा जो है वो हो सकता है ओडी या तो ओसीसी। ठीक है, दोनों तरह के लेजर बनाने में अलग तरह के टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। कैसे बनाया जाता है चलिए देखते हैं। तो लेजर क्रिएट करने के लिए गेटवे ऑफ टैली में आना है और क्रिएट पे आपको क्लिक करना है। हमने क्लिक कर दिया, हमारे सामने लिस्ट ऑफ मास्टर्स खुल के आ चुका है। यहाँ पे लेजर पे क्लिक करना है। लेजर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने क्रिएट का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अगर आपको यहाँ पे ये सारे ऑप्शन मिल रहे हैं तो अच्छी बात है, जैसे बैंक अकाउंट डिटेल्स वगैरह वगैरह, और इधर आपको अगर कॉन्टैक्ट डिटेल मिल रहा है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं मिल रहा है तो इन्हें आप इनेबल कर सकते हैं। इनेबल करने के लिए आपको नीचे यहाँ कॉर्नर में F12 का एक ऑप्शन मिलेगा, कॉन्फ़िगरेशन, इस पे आप क्लिक कर दें। क्लिक करते ही आपके पास कॉन्फ़िगरेशन शीट खुल के आ जाएगा। यहाँ पे कुछ कॉन्फ़िगरेशंस को आपको इनेबल कर लेना है। जैसे पहला जो है वो ये है कि प्रोवाइड मेलिंग डिटेल, अगर आप मेलिंग डिटेल चाहते हैं तो उसे यस कर दें। साथ ही आप प्रोवाइड बैंक डिटेल अगर चाहते हैं तो उसे भी यस कर दें, और प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल चाहते हैं तो वो भी यस कर दें, जिनसे आपके पास सारी डिटेल आ जाएगी। बैंक डिटेल में इधर भी कुछ ऑप्शंस हैं, अगर इनकी आपको नीड है तो इन्हें जरूर इनेबल कर लें। जैसे अगर आप चेक का डिटेल वगैरह रखना चाहते हैं मेंटेन, तो वो भी आप इनेबल कर सकते हैं। Provide bank account detail for bank ledger, उसे भी इनेबल कर दें अगर आपकी जरूरत है। नहीं है तो आप इन्हें यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कभी भी इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को हमने इनेबल कर रखा है, इसीलिए हमें इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे नजर आ रही है। पहले हम लोग देखते हैं कि सेविंग अकाउंट का लेजर कैसे क्रिएट किया जाता है। तो ऐसा मान के चलते हैं कि हमारा एक सेविंग अकाउंट है जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है। तो यहाँ पे हम नाम लिखेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसके बाद टैब बटन दबाएंगे। अब ऐसा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ज्यादातर लोग एसबीआई के नाम से पुकारते हैं, तो जो अलाइज है यहाँ पे आप एसबीआई लिख सकते हैं। इससे एक साथ दो लेजर क्रिएट हो जाएंगे, एक तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का और दूसरा एसबीआई का। लेकिन इसमें जो मजेदार बात है वो ये है कि अगर आप एसबीआई में किसी तरह का एंट्री करते हैं तो ऑटोमेटिक वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया वाले लेजर में भी पास हो जाएगा, और अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया वाले लेजर में किसी तरह की एंट्री पास करते हैं तो वो ऑटोमेटिक एसबीआई में चला जाएगा। यही है अलाइज का फायदा। तो जब कभी भी आपको ऐसा लगे कि एक लेजर जिसका नाम दो हो सकते हैं तो अलाइज का इस्तेमाल करते हुए आप दोनों ही नाम के लेजर क्रिएट कर लें। इसके बाद आगे जाने के लिए एंटर या टैब बटन दबाएं तो आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। अब पूछता है कि ये जो लेजर है ये कौन से ग्रुप के अंदर रहेगा।
तो आपको याद होगा कि टैली 28 तरह के ग्रुप देता है, उन्हीं में से आपको चुनना होता है कि ये लेजर किस ग्रुप के अंदर आएगा। तो अभी हम लोग सेविंग का बना रहे हैं, तो सेविंग के लिए हमें लेना होगा बैंक अकाउंट्स। बैंक अकाउंट्स को हमने लिया। बैंक अकाउंट्स लेते ही यहाँ पे कुछ डिटेल्स आ जाते हैं। बैंक अकाउंट डिटेल ये कहाँ से इनेबल है आपको याद होगा, कॉन्फ़िगरेशन से। यहाँ पे F12 दबाइए या कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक कीजिए। अगर हम इसे डिसेबल कर देते हैं, जैसे देखिए इसे अभी हम नो कर देते हैं और एंटर प्रेस कर देते हैं और इसे हमने कर दिया सेव, तो यहाँ देखिए बहुत सारी चीजें गायब हो जाएंगी। बैंक डिटेल्स वगैरह गायब हो जाएगा, कॉन्टैक्ट डिटेल वगैरह गायब हो जाएगा। चलिए इन्हें एक एक करके सबको डिसेबल कर देते हैं। जैसे प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल्स, इसे भी हमने नो कर दिया। प्रोवाइड मेलिंग डिटेल्स, इसे भी हमने नो कर दिया। इन सारी चीजों को हमने नो कर रखा है। अब कंट्रोल ए करते हैं तो ये सेव हो जाएगा और चीजें गायब हो जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारी चीजें आपको नजर नहीं आ रही, यहाँ से भी कुछ चीजें गायब हो चुकी हैं। तो अगर इन्हें आप वापस चाहते हैं तो कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करें और इन्हें जो जो आपकी ज़रूरत है उन्हें आप इनेबल कर लें। जैसे बैंक डिटेल मुझे चाहिए, कॉन्टैक्ट डिटेल मुझे चाहिए, तो इन्हें इनेबल कर लेंगे। कंट्रोल ए आप कीबोर्ड से दबाएं तो ये सेव भी हो जाएगा और वापस आप क्रिएशन वाले सीट में आ जाएंगे। तो यहाँ पे सारी डिटेल हमारे पास आ चुकी है। अब इन्हें फिट करना है तो सबसे पहले अकाउंट होल्डर नेम, आपकी जो कंपनी है अगर उसी नाम से है तो ठीक है, अगर आपके नाम से है तो वो आप डालें। सेविंग 100% आपके नाम से होगा तो यहाँ पे आप अपना नाम डाल सकते हैं। अगर आप सीसी या ओडी अकाउंट बना रहे हैं तो वहाँ पे कंपनी का नाम ही रहेगा। अब यहाँ पे एंटर प्रेस करते हैं और अकाउंट नंबर जो है वो डाल देना है, तो जो भी आपका अकाउंट नंबर रहे वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। एंटर प्रेस कीजिए, अब आ जाएगा IFSC code, तो यहाँ पे IFSC code जो है वो डाल देते हैं। जैसे एंटर प्रेस किया हमने, ब्रांच कहाँ पे है तो वो ब्रांच डाल दीजिए। इसके बाद एंटर प्रेस कीजिए। अगर आप चेक बुक इस्तेमाल कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल आपको यहाँ पे वाई करना है या डबल क्लिक कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए तो आपके सामने आ जाएगा चेक रेंज सेट करने का। यहाँ पे आप रेंज डाल दें। जैसे मान लीजिए हमारे पास जो चेक है उसका नंबर ऐसा मान के चलते हैं कि eight five double zero double zero one से है। आगे बढ़े हमने और अगर ये 100 का है तो eight five zero one double zero मैंने लिया और एंटर प्रेस किया। कितने हैं इसमें क्वांटिटी टोटल 100 का। चेकबुक का नाम अगर आप रखना चाहते हैं तो जैसे मैंने रख दिया SBI saving, enter press करते हुए इसे मैंने कंप्लीट कर दिया। अगर आप चेक प्रिंटिंग इनेबल करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट आएंगे तो यहाँ पे नेम पूछेगा, उसके बाद एड्रेस पूछेगा तो आप एड्रेस डाल दीजिए। स्टेट वगैरह जो है वो सारी चीज़ें यहाँ से आप फिल करते हुए आगे बढ़ें। पिन कोड वगैरह जो है वो डाल दीजिए आप। फिर मोबाइल नंबर अगर आप चाह रहे हैं तो मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पे फिट कर दीजिए।
जैसे मान लीजिए इसका ये मोबाइल नंबर है, एंटर प्रेस किया हमने, आगे बढ़े, प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल, अगर और भी डिटेल डालना है जैसे ईमेल हो गया, website हो गया, फैक्स नंबर वगैरह हो गया, तो वो आप यहाँ से डाल सकते हैं। लेकिन ये ऑप्शन तभी आपको दिखेगा जब कॉन्फ़िगरेशन में आपने इनेबल कर रखा होगा एक्स्ट्रा कॉन्टैक्ट डिटेल को, जो कि यहाँ पे आपको नजर आता है, तो ये जरूर इनेबल कर लें। अब यहाँ पे हम वाई करेंगे या डबल क्लिक करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो कॉन्टैक्ट डिटेल का सीट हमारे पास खुल के आ जाएगा। वहां पे जो व्यक्ति है उसका क्या नाम है वो आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, जैसे एंटर मैंने किया, फोन नंबर उसका क्या है वो आप यहाँ पे डाल दें। इसके बाद फैक्स नंबर वगैरह है, ईमेल अगर है तो वो डाल दीजिए। अगर आप इसके अलावा दूसरे को मेल चाहते हैं भेजना एक साथ तो वो आप सीसी में डाल सकते हैं। अगर उसका website है जैसे sbi.com, तो ऐसा आप पूरा डिटेल यहाँ फिल कर दीजिए। आगे बहुत सारे टैली ऐसे फीचर आपको प्रोवाइड करता है जिसमें आप ईमेल भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, एसएमएस वगैरह भेज सकते हैं। तो उस जगह पे ये जो डिटेल आपने फीड किया है वो काफ़ी यूजफुल हो जाता है। अब आती है बात जीएसटीएन नंबर की, तो जीएसटीएन नंबर बैंक से आप ले लें और वो जरूर फीड कर दें, क्योंकि कई बार सर्विसेज चार्जेज वगैरह जो रहते हैं वो रिफंडेबल होते हैं, जो आप जीएसटी रिटर्न फाइल करते समय शो कर सकते हैं, तो वहाँ पर आपको ये काम देगा। तो यहाँ पे मैंने जीएसटीएन नंबर टाइप कर दिया, एंटर प्रेस किया और एक्सेप्ट करते हुए इसे सेव कर दिया। तो अभी हमने एक बैंक अकाउंट का लेजर बनाया है जो कि सेविंग के लिए था, लेकिन अगर आप ओडी या ओसीसी वगैरह के लिए बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे वो देख लेते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे बना रहा हूँ पीएनबी सीसी अकाउंट ले लेता हूँ इसे, एंटर प्रेस किया हमने। यहाँ पे अंडर में आपको बैंक अकाउंट नहीं लेना है, आपको टैली दो हेड यहाँ पे प्रोवाइड करता है, एक ओसीसी अकाउंट और ओडी अकाउंट, किसी को भी लीजिए, दोनों एक ही चीजें हैं। तो जैसे मैंने ओसीसी पे रखा और एंटर प्रेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ओडी अकाउंट आ गया और ये लाइबिलिटीज के अंदर जाता है। मतलब अगर आप लोन लेते हैं या आपका ओवरड्राफ्ट का कोई बैंक अकाउंट है तो उसे आप इस हेड के अंदर बनाएंगे। अब जैसे ये लेंगे तो आपसे पूछेगा कि कितनी आपकी लिमिट है ओडी की, यानी ओवरड्राफ्ट की। मान लेते हैं कि हमारी लिमिट जो है वो 10 लैक्स की है, तो यहाँ पे हम 10 लैक्स लिखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद अकाउंट नंबर जो है वो डालिए, आईएफएससी कोड वगैरह जो है वो डाल दीजिए। इसके बाद एंटर प्रेस करते हुए ब्रांच जहाँ का है वो ब्रांच का नाम यहाँ पे डालिए। अगर चेक बुक है तो आप चेक डिटेल यहाँ पे फिट कर सकते हैं जैसा कि हमने प्रीवियस में किया था। बाकी डिटेल फिट करते हुए आगे बढ़ेंगे, एड्रेस वगैरह टाइप करेंगे, फिर स्टेट, कंट्री और पिन कोड वगैरह जो है वो डाल दीजिए और इसी तरह से मोबाइल नंबर वगैरह ये सारी डिटेल फिट कर दीजिए और सही सही फिट कीजिएगा ताकि जब जरूरत पड़े तो आपको वो डिटेल मिल जाए। कॉन्टैक्ट डिटेल अगर आपको एक्स्ट्रा मिला हुआ है तो वो आप यहाँ पे फिट जरूर कर लें। इसके बाद जीएसटी नंबर वगैरह जो है वो आप फिट कर दें यहाँ पे और एंटर प्रेस करते हुए इसे सेव कर दें। तो इस तरह से आप सेविंग के लिए और ओवरड्राफ्ट, ओसीसी, ओडी इनके लिए Bank Account Ledger क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो में यहीं तक। आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को Subscribe करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को Like करें। Bye, thank you.